नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटुब चानल में जहाँ पर आज हम बात कर रहे हैं दिल्ली के सीएम यानी की अर्विन केजरिवाल को लेकर अर्विन केजरिवाल का शीश महल मानो इन दिनो सुर्खियों का कारण बना हुआ है भई कारण भी क्यों न बने जब आप अपने घर पे एक करोड के परदे लगवा सकते हैं तो लाजबिये हैं कि ये सवाल तो उठेगा ही अब सवाल विपक्षी पाटी नहीं बलकि आम जनता भी उठा रही है और कही न कहीं कहा ये ज़ा रहा है कि एक करोड के परदे तो मार्बल की कीमत भी चौका देने वाली है हाल ही में एक बड़ी खबर सामने आ रही है जो हाँ पर बताया ये ज़ा रहा है कि अब केजरिवाल के खोटाले वाले पैसे से जो उनका शीश महल रेनोवेशन के लिए तयार हुआ है 45 करोड रुपया घर में रेनोवेशन के लिए लगाया गया है तो उनके माता पिता इससे खुश नहीं है हम आपको एक ट्वीट दिखा रहे हैं जहाँ पर ट्वीटर पर कुवर श्रिवास्तव नाम के एक शक्स ट्वीट कर रहे हैं और वो दावा करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जिन पैसो से अर्विन केजरिवाल ने अपनी घर का रेनोवेशन किया है उससे उनके माबाप खुश नहीं है वो यहाँ पर ये भी कहते हुए दिखाई दिए हैं कि माबाप जो हैं बच्चे का विरोध करना तो चाते हैं मगर मजबूर हैं वो विरोध नहीं कर पा रहे हैं ऐसे में कहीं न कहीं तमाम मुश्किलों का सामना आप पार्टी को जहाँ पर करना पड़ रहा है जापे मनी सुसोदियां अंदर हैं शराब घोटाले में तो वहीं अर्विन केजरिवाल का ये शीश महल भी कहीं न कहीं सुर्खियों में वना हुआ है क्योंकि अक्सर ही केजरिवाल ने अपनी छवी इमानदारी की और से दिखाई है मैं पड़ा इमानदार हूँ अब ऐसे में 1 करोड के परदे और 5-6 करोड के मारवल और तकरीवन 45 करोड प्या घर पे रेनोवेशन करना लाजमी है कि सवाल उठेंगे जनता भी जो है इन बातों का जवाब चाहती है और दूसरी और अब माता पिता भी उनके विरोध में खड़े खुतरते हुए दिखाई दे रहे हैं हालकि ये श्वीट के जरिये हम आपको बता रहे हैं फिलाल आच के इस रिपोर्ट ने बस इतना ही चानल परें सब्सक्राइब भी जो करें लाइक धन्यवाद